जी हाँ दोस्तों, आखिरकार संजू सैमसन की कप्तानी वाली राजस्थान की टीम ने आरसीबी की टीम को दूसरे Qualifier मैच में हरा दिया और इस जीत के साथ ही संजू सैमसन अपने बयान में बेहद ही खुश नजर आए और इस दौरान उन्होंने Jos Buttler समेत अन्य खिलाड़ियों के बारे में कुछ ऐसा बड़ा बयान दिया कि सुनने के बाद आपका भी वो दिल जीत लेंगे। तो उनका बयान तो आपको यहाँ पर हम बताएंगे ही, लेकिन उससे पहले आप सभी क्या मानते हो कि इस साल IPL 2022 का खिताब क्या आरआर की टीम जीतेगी या फिर गुजरात की टीम? अपनी कीमती राय हमें नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा और अगर आप भी संजू सैमसन को एक अच्छा कप्तान मानते हो तो वीडियो को भी जरूर लाइक करना। तो चलिए अब आपका ज्यादा समय ना लेते हुए शुरू करते हैं वीडियो को। यहाँ दोस्तों IPL 2022 के दिन प्रतिदिन एक के बाद एक बेहद ही रोमांचक मुकाबले हम सभी को खेले जाते हुए दिखाई दे रहे हैं और ऐसे में अब प्लेऑफ की रेस में भी एक से बढ़कर एक मुकाबलों में टीमें भाग ले रही हैं। और वहीं दोस्तों राजस्थान और बेंगलोर की टीम के बीच खेले गए दूसरे Qualifier मुकाबले की तो जितनी सराहना की जाए उतनी ही कम, क्योंकि इस मुकाबले को राजस्थान रॉयल्स की टीम ने जीता ही नहीं बल्कि राजस्थान रॉयल्स की टीम ने आरसीबी की टीम को बता दिया कि आखिरकार टीम में कितने भी खतरनाक खिलाड़ी क्यों ना हो, वो जीतना किसी भी हाल में जानते हैं। और ऐसे में दोस्तों दूसरे Qualifier मुकाबले में राजस्थान रॉयल्स की टीम को सात विकेट से जीत मिली और इस मुकाबले में Jos Buttler का तूफान हम सभी को देखने के लिए मिला, जिन्होंने 106 रन इस दौरान बनाए थे। और वहीं अब इस मैच को जीतने के साथ ही राजस्थान रॉयल्स की टीम के कप्तान संजू सैमसन का बड़ा बयान सामने निकल कर आया, जहां पर संजू सैमसन ने कुछ ऐसा कहा है कि सुनने के बाद आप भी जरूर उनको सलाम ठोकने वाले हो। जहां दोस्तों यहां पर पोस्ट मैच प्रेजेंटेशन के दौरान संजू सैमसन बड़ा बयान देने के लिए आते हैं और कहते हैं कि हमने गुजरात के खिलाफ खेले गए अपने पिछले मैच से काफी कुछ सीखा। हमने ये जाना कि आखिरकार हमारी टीम कहां गलती कर रही है। हमने पिच को परखा, पिच को जाना कि आखिरकार ये पिच गेंदबाजी के लिए अनुकूल है या फिर नहीं, और मैंने पाया कि ये पिच आज पेसर गेंदबाजों के लिए अच्छी है और उसी का ही फायदा टीम को मिला। हमने यहाँ पर पेसर गेंदबाजों पर काफी ज्यादा भरोसा जताया और उन्होंने भरोसे को कायम भी रखा। यहाँ पर ओविड मकॉय और प्रसिद्ध कृष्णा की जितनी सराहना की जाए उतनी ही कम। और फिर बाद में आकर Jos Buttler ने जिस अंदाज में इस इनिंग को खत्म किया है वो तो लाजवाब ही है। उन्होंने बताया कि फाइनल से पहले वो फॉर्म में आ चुके हैं और वो किसी भी हाल में अब टीम को जिताना जानते हैं। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर संजू सैमसन आगे बात करते हुए कहते हैं कि इस साल का IPL हमारे लिए काफी यादगार है और मैं जानता हूं कि इस साल का खिताब हम जीते या ना जीते मुझे नहीं पता, लेकिन हमारी टीम के एक एक खिलाड़ी ने इस खिताब को जीतने के लिए काफी मेहनत की है और मैं जानता हूं कि टीम की मेहनत हमारे जरूर रंग लाएगी और टीम के खिलाड़ियों ने जिस अंदाज में अपना खेल अब तक दुनिया के सामने रखा है वो आगे भी फाइनल में ऐसा ही खेल दिखाएगी। हालांकि गुजरात एक मजबूत टीम है और उनसे फाइनल जीतना हमारे लिए थोड़ा कठिन होगा, लेकिन हम पूरी फिर भी कोशिश जरूर करेंगे। हालांकि दोस्तों बेंगलोर की टीम 20 ओवर में मात्र एक रन पर ही ढेर हो चुकी थी, लेकिन यहाँ पर राजस्थान की टीम ने बस अपने तीन विकेट गंवाकर ही एक सौ इकसठ रन बनाकर इस मैच को जीता। तो वहीं दोस्तों यहाँ पर jos Buttler की तारीफ तो संजू सैमसन ने की ही और साथ में लाखों करोड़ों हिंदुस्तानियों का ये सब कहकर दिल जीत लिया। और अब आप सभी की क्या राय है संजू सैमसन के इस बयान के बारे में और आप इनके इस बयान को दस में से कितने नंबर दोगे? आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा।